Jalaun के उरई जिला कारागार में तैनात बंदी रक्षक और पीएससी जवान के बीच वर्चस्व को लेकर विवाद हो गया। दरअसल मामला उरई जिला कारागार के मुख्य गेट का है, जहां प्रतिनियुक्ति पर तैनात 45 बटालियन पीएससी का जवान अभिषेक शर्मा जिला कारागार के बाहर ड्यूटी कर रहा था। उसी दौरान जिला कारागार का बंदी रक्षक वीरेंद्र प्रताप सिंह पहुंच गया और वो अभिषेक से किसी बात को लेकर विवाद करने लगा। विवाद इतना बढ़ गया कि वीरेंद्र प्रताप सिंह ने अपने पास रखे तमंचे से अभिषेक के ऊपर एक के बाद एक करके दो फायर कर दिए, जिसमें अभिषेक ने अपने आप को बचाव करते हुए दौड़ लगा दी, जिससे गिर जाने से उसके हाथ पैर में चोट आ गई। वहीं इस फायरिंग से जिला कारागार में हड़कंप मच गया। फायरिंग की आवाज सुनते ही जिला कारागार प्रशासन के जवान बाहर आए, जिन्हें देखकर बंदी रक्षक वीरेंद्र मौके से भाग गया। वहीं फायरिंग की जानकारी मिलते ही जालौन के पुलिस अधीक्षक रवि कुमार, अपर पुलिस अधीक्षक राकेश कुमार सिंह, उरई सीओ विजय आनंद मौके पर पहुंचे और उन्होंने घटना की जांच शुरू कर दी। इस मामले में जालौन के पुलिस अधीक्षक रवि कुमार ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है, किस मामले को लेकर ये फायरिंग की गई है। फिलहाल पीएससी के जवान की तरफ से तहरीर ले ली गई है, जिस आधार पर मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। वहीं आरोपी बंदी रक्षक की तलाश में पुलिस लगी हुई है।
शिकायत आ रही थी कि कोई सोलर जो लाइट्स हैं इसकी बैटरी चुरा के ले जा रहा है। इस संबंध में लोकल प्रधान द्वारा जब हमें शिकायत दी गई तो इसमें हमने तुरंत एफआईआर रजिस्टर करके टीमों का गठन किया गया तथा इसमें जो लोकल लालकुआं और हल्दू चौड़ क्षेत्र के सीसीटीवी देखे गए। तो इस संबंध में कल 7:30 बजे यहाँ लालकुआं क्षेत्र से ही एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है जो साइकिल में इन बैटरियों को चुराया करता था। पूछताछ करने पे इसमें पता चला है कि लोकल कबाड़ी भी इसमें इन्वॉल्व था जिसमें ये बैटरियां बेचा करता था। 2 आरोपी गिरफ्तार हुए हैं तथा 16 बैटरियां तथा एक साइकिल जो चोरी में प्रयुक्त होती थी उसको हमने रिकवर किया। कबाड़ी लोकल कबाड़ी है। वैसे इसके द्वारा पूछा गया है, जब हमने पूछा है तो इसके द्वारा बताया गया है कि ये लोकली तथा किच्छा में भी इसका था नेटवर्क, इसके भी संबंध में इन्वेस्टिगेशन में जांच की जाएगी। ये 16 बैटरी हैं जिनकी 2.5 लाख के लगभग कीमत है। चोर पकड़ा गया है, इसका पुराना भी रिकॉर्ड है, पहले भी ये बैटरी चोरी में जा चुका है, बिंदुखत्ता क्षेत्र का ही है।